Hello everyone, welcome back to the channel PES classes and this is Varun Mahajan. तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का लेक्चर, ठीक है। तो P Y Q, sorry M C Q, P Y Q पीछे पड़े थे, अब उसकी आदत हो गई है। एम सी क्यू सीरीज़ हमने स्टार्ट की हुई है, तो ये हम डिस्कस कर रहे हैं। और ये आपका टॉपिक जो भी रहेगा ये है आपका वायरस एंड ANTIVIRUS. ओके, तो देख लेते हैं पहला क्वेश्चन बिना किसी टाइम वेस्ट किए हुए। तो dash is a branch of information technology, ठीक है, नोन एज इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी। तो बताओ उसका सही आंसर क्या होगा। मैं पाँच सेकंड का टाइम दूंगा, साथ ही उसका आंसर मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। और आप मेरे आंसर से देखो आपका आंसर मैच कर रहा है नहीं कर रहा, और अपने एक प्रिपरेशन का एक लेवल देखो कहाँ तक अपनी आपकी प्रिपरेशन पहुँची हुई है, ठीक है। तो बताओ सही आंसर क्या होगा पहले का, ठीक है। तो हम ये बोलेंगे computer security, cyber security, IT security, ये बेसिकली ब्रांच है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की, ठीक है, known as information security. Next question देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, it takes advantages of basic hardware and software security. तो बताओ उसका सही आंसर क्या होगा, ठीक है, बताओ जल्दी, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं question number third, cracked softwares are another source of. अच्छा, इसका सही आंसर है, सुनो मैं थोड़ा कम टाइम दूंगा यार, क्योंकि लेंथ लेक्चर की बेकार की लंबी हो जाती है। दो तीन सेकंड सफिशेंट होते हैं। अगर आपको लगता है दो, दो, दो तीन सेकंड में आप अपने आंसर को नहीं ढूंढ पा रहे हो तो कोई नहीं, वीडियो को पॉज करो, पॉज करके आप आंसर अपना सोचो, उसके बाद प्ले करके आप आंसर जो है वो अपने आंसर मैच कर सकते हो जो मैं आंसर आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये वाला देखते हैं थर्ड क्वेश्चन इसका, crack software are another source of. तो आपको पता है वायरस जो है, वायरस का जब अटैक होता है तो ये जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं इन बेसिकली इनको क्रैक क्रैक कर दिया जाता है ना, तो इन्फॉर्मेशन को स्टील किया जाता है वायरस के द्वारा, ठीक है। मॉडिफाई इन्फॉर्मेशन की जाती है, जो एक्चुअल फॉर्म में होती है उसकी मॉडिफिकेशन होती है, है ना। तो जिस जो आ, मतलब कि जो हैकर होगा वो क्या करेगा, वो इस टाइप की इन्फॉर्मेशन जो है उसका मिसयूज़ करेगा, इन्फॉर्मेशन को मॉडिफाई करेगा, है ना। तो बेसिकली आप ये सब चीज़ें जो है आपको पता ही है। नेक्स्ट हम बात करते हैं मालवेयर की बात करते हैं। तो मालवेयर बेसिकली ये क्या है तो बताना, ये प्रोग्राम है, ये पर्सन है, कोई हार्डवेयर है, या इनमें से कुछ नहीं है, बताओ। सही आंसर है इसका मालवेयर जो आपका क्या है, एक प्रोग्राम है, ठीक है ना। तो इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सॉफ्टवेयर, जैसे कि देख लो आप वायरसेस देख लो, वॉर्म देख लो, ट्रोजन हॉर्सेस देख लो, ठीक है, that have a malicious content होता है और इनको बोला क्या जाता है बताओ। All these are malicious softwares, ठीक है, इनको हम क्या बोलते हैं, मैलिशियस सॉफ्टवेयर, या फिर उसे मालवेयर्स भी बोलते हो। नेक्स्ट हम देखते हैं virus, trojan horses and worms are.
Able to harm the computer system. आपको होता है वायरसेस, ट्रोजन हॉर्स और वॉर्म्स जो है आपके कंप्यूटर को अच्छा खासा जो इम्पैक्ट करते हैं, अच्छा खासा इफेक्ट करते हैं अगर आपके कंप्यूटर के अंदर ये आ जाए, ठीक है ना। नेक्स्ट हम बात करते हैं it is self replicating program that infect computer and spread by inserting copies of itself into another executable code और डॉक्यूमेंट। आपको पता है यहाँ पे पूछा गया है तो आपने बताना है वो क्या चीज़ है जो क्या करता है, जब आपके कंप्यूटर सिस्टम के अंदर वो एंटर करता है तो वो अपनी कई सारी कॉपीज़ बनाता है, डुप्लीकेट कॉपीज़ बनाएगा और वो क्या करेगा, आपकी इन्फॉर्मेशन को जो है मिसयूज़ करेगा, उसको स्टील करेगा, हैक करेगा, है ना, उसकी मॉडिफिकेशन करेगा। तो यहाँ पे बेसिकली बोला गया है वो कौन सा सेल्फ रिप्लिकेटिंग प्रोग्राम होता है जो अपनी कई सारी कॉपीज़ जो है वो बनाता है और यहाँ पे पूरे तरीके से जो है वो स्प्रेड हो जाता है आपके कंप्यूटर सिस्टम के अंदर, ठीक है ना। तो बेसिकली उसको क्या बोला जाता है, तो बताओ इसका सही आंसर क्या होगा सेवन्थ का, ठीक है, वायरस। नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा कंप्यूटर वायरस जो है, बेसिकली हम बात करें कंप्यूटर वायरस डेलिबरेटली क्रिएटेड, ठीक है, मतलब खुद से इसको क्रिएट किया जाता है, बनाया जाता है, या फिर एक्सीडेंटली जो है हम कोई एक्सपेरिमेंट करेंगे और एक्सपेरिमेंट फेल होने के कारण या ऑटोमेटिकली जो है वो वायरस जो है वो क्रिएट हो जाता है एक्सीडेंट सडनली। और हम बात करें या फिर ये पूछा गया है कि ये कोई प्रोड्यूस होता है as a result of some program error, कोई प्रोग्राम में कोई आपका एरर आ गया, ठीक है, तो आप प्रोग्राम में कोई एरर आया और उस एरर के कारण ये वायरस जो है वो क्रिएट हो जाता है, ठीक है ना, तो ये ऑप्शन होगा। तो बताओ इसमें से तीन में से या फिर ऑल ऑफ द अबव, ये सारे ऑप्शन हैं, तो बताओ सही आंसर इसका क्या होगा। आप सबको पता है, आंसर मैं बता रहा हूँ इसका। कंप्यूटर वायरस जो है डेलिबरेटली जो है वो क्रिएट किया जाता है, खुद से क्रिएट किया जाता है। जो भी हैकर्स होते हैं वो बेसिकली क्या करते हैं, कंप्यूटर सिस्टम को हैक करने के लिए, ठीक है, उनकी इन्फॉर्मेशन को गैदर करने के लिए, मिसयूज़ करने के लिए वो क्या करते हैं, इस टाइप के वायरसेस जो हैं वो बनाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नाइन आता है हमारा, dash are often delivered to a PC through an email attachment and are often design to do harm. तो यहाँ बेसिकली ये बोला गया, आप जनरली देखते हो कि पीसी आपका कंप्यूटर सिस्टम होता है, इसके अंदर आपकी कई सारी जो है वो मेल्स आती है ना, तो मेल्स आती है, उन मेल्स में कुछ अटैचमेंट्स होती हैं, वो जो अटैचमेंट उनके साथ होगी, जो अटैच होगा बेसिकली वो क्या होता है, एक किस्म का आप बोल सकते हो, क्या वो वायरस होता है, क्या वो कोई स्पैम होता है, क्या वो कोई आ, हम बात करें कि पोर्टल होता है, क्या होता है जो बेसिकली आपके कंप्यूटर को जो है वो क्या पहुंचाता है, एक नुकसान पहुंचाता है, हार्म पहुंचाता है, ठीक है। तो बताओ इसका सही आंसर क्या होगा।
सही आंसर है इसका वायरस, ठीक है। बेसिकली क्या है कि आपकी जो ईमेल्स आपके कंप्यूटर में आती है ना कभी-कभी, तो क्या होता है उनके साथ वायरस जो है वो अटैच होता है उन मेल्स के साथ, और वो आपके कंप्यूटर में जब एंटर करेगा तो आपके कंप्यूटर को जो है वो अच्छा खासा इम्पैक्ट करता है, हार्म पहुंचाता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं which of the following refer to dangerous program that can be caught of opening email attachment and download software from the internet. तो बेसिकली यहाँ पे बोला गया जब आप क्या करते हो आपके, अ, कंप्यूटर में कोई मेल आती है और उस मेल को आप क्या करते हो, अ, ओपन करते हो क्लिक करके, या फिर आप कोई सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करते हो इंटरनेट से, और ऐसा काम करने से क्या होता है कि, अ, आपने बताना है कि वो क्या चीज़ डेंजरस जो आपके कंप्यूटर में जो है वो आ जाती है, ठीक है, तो वो आपने बताना है। तो ईजी है, बताओ इसका सही आंसर क्या होगा। सही ऑप्शन है इसका वायरस, ठीक है। तो बेसिकली वायरस ही होता है जो आपके कंप्यूटर में जब एंटर करता है, जैसे आपको ईमेल्स आपके साथ आती है उन ईमेल्स के साथ अगर अटैच होगा वायरस, आप उस ईमेल को क्लिक करोगे तो ऑब्वियस सी बात है वो वायरस आपके कंप्यूटर के अंदर एंटर कर जाएगा। या कोई आपने कोई सॉफ्टवेयर जो है वो डाउनलोड किया, सपोज करो आपने कोई ANTIVIRUS सॉफ्टवेयर ही जो है फ्री में डाउनलोड कर दिया इंटरनेट से, हो सकता है वायरस जो है वो अटैच है वो आपके कंप्यूटर में आ जाएगा, फिर कंप्यूटर को वो हार्म पहुँचाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं a program design to destroy data on your computer which can travel to infect other computer is called. तो बेसिकली यहाँ पे बोला गया एक प्रोग्राम को इस हिसाब से डिज़ाइन किया जाता है, वो क्या करता है, वो डिस्ट्रॉय करता है डेटा आपके कंप्यूटर का, और फिर उसके बाद हम ये बोलेंगे कि वो ट्रैवल करता है, अ, यही प्रोग्राम दूसरे के कंप्यूटर में और वो उसको भी इन्फेक्ट करता है, ठीक है। वो बेसिकली क्या चीज़ होती है ऐसा प्रोग्राम जो आपके कंप्यूटर को तो इन्फेक्ट करता ही, डिस्ट्रॉय करता ही आपके कंप्यूटर के डेटा को, और वो फिर हम बोलेंगे कि वो ट्रैवल करता है आपके साथ दूसरा जो कंप्यूटर होगा उसको भी इन्फेक्ट करने की जो है वो क्षमता रखता है, ठीक है। तो बताओ उसका सही आंसर क्या होगा। ईजी है, उसे हम बोलेंगे वायरस, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं if your computer rebooting itself then it is likely that. तो बताना आपने कंप्यूटर अगर आपका रीबूट होने शुरू हो जाए तो वो किसका एक संकेत देता है, किसका वो एक साइन देता है। और आपको ये चीज़ पता भी होगी, मैं आपको एक छोटी सी एक इन्फॉर्मेशन दूँ, कभी भी आपके कंप्यूटर में वायरस जब आता है ना तो उसके कुछ साइंस होते हैं, ठीक है। अब ये मतलब बोलना कि वो साइंस होंगे तो हमेशा आप बोलोगे कि वायरस ही आ गया है, है ना, ये आप कभी नहीं बोल सकते। बट ऐसा माना जाता है कि वो साइंस अगर हों तो एक पॉसिबिलिटी, एक प्रोबेबिलिटी बन जाती है कि हो सकता है कि किधर वायरस जो है कंप्यूटर के अंदर एंटर ना कर गया हो। जैसे कि पहला हम बात करें कि कंप्यूटर जो है वो बार बार जो है वो रीस्टार्ट होता जा रहा है, ठीक है, with the time and again and again. तो फिर हम बात करते हैं तो बोलेंगे कि एक ये भी एक प्रोबेबिलिटी हो सकती है, हो सकता है उसके अंदर कंप्यूटर के अंदर वायरस ना आ गया हो, कंप्यूटर हैंग मार रहा बहुत ज़्यादा, तो ऑब्वियसली बात ये बोल सकते हैं कि हो सकता है कि कंप्यूटर में वायरस ना आ गया। बट ये ज़रूरी मत समझना कि हमेशा कंप्यूटर जब हैंग मारेगा तो आप बोलोगे कि इसमें वायरस ही आ गया, ऐसा नहीं है। अ, ये बोला गया है कि, अ, कि प्रोबेबिलिटी एक बन जाती है, एक पॉसिबिलिटी बन जाती है कि कंप्यूटर अगर हैंग मार रहा है तो प्रोबेबिलिटी है कि हो सकता है इसके अंदर वायरस जो है वो आ चुका है, ठीक है।
या फिर हम बात करें कि बैटरी जो है उसकी बैटरी में फ्लक्चुएशन आ रही है, कभी आपको कंप्यूटर बता रहा है कि ट्वेंटी परसेंट बैटरी है, ठीक है, वो सिर्फ ट्वेंटी मिनट्स लैपटॉप चलेगा या कंप्यूटर चलेगा, फिर कुछ ही दो सेकंड के बाद या दो तीन सेकंड के बाद ही आपको देखने को मिलता है वहाँ पे बताया जा रहा है फाइव परसेंट बैटरीज आपके कंप्यूटर के जो सिर्फ फाइव मिनट्स ही आपका कंप्यूटर जो है वो चलेगा। तो इस टाइप की फ्लक्चुएशन जो बैटरी की में आ रही है ना, ये बेसिकली ये भी एक हमें बताता है कि हो सकता है कि कंप्यूटर के अंदर कहीं वायरस तो नहीं आ गया है। तो ऐसे ही बोला गया है एक रीबूटिंग का भी होता है, कंप्यूटर अगर रीबूट करना शुरू कर दे अपने से तो बताओ जी वो क्या मतलब क्या एक संकेत हमें जो है वो देता है। तो मैंने आपको इतना बड़ा बता ही दिया, आपको आंसर पता चल ही गया होगा। इसका आंसर क्या है आपका, वायरस। तो बता रहा है वो इसके अंदर वायरस आने की एक प्रोबेबिलिटी लग रही है। COMPUTER VIRUS जो है बेसिकली ये है क्या, क्या कोई ये हार्डवेयर है, क्या कोई ये विंडो टूल है, या फिर कोई ये COMPUTER प्रोग्राम है, कोई सिस्टम सॉफ्टवेयर है। इजी है, पता होगा सबको, बताओ जल्दी से जल्दी बताओ कि COMPUTER VIRUS क्या है, बताओ। सही ऑप्शन है इसका COMPUTER VIRUS क्या है, एक प्रोग्राम है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट आता है हमारा which among the following is related to internet and mail. तो आपने बताना इनमें से कौन जो है वो रिलेट करता है किससे, इंटरनेट और, बताओ। सही आंसर है इसका आपका वायरस, ठीक है। वो कैसे आपको पता है, इंटरनेट जब आप यूज़ करते हो, ठीक है, तो इंटरनेट से आप कुछ भी डाउनलोड करते हो, फ्री सॉफ्टवेयर आपने सपोज करो कोई फ्री ANTIVIRUS सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर दिया है ना, अब ये डाउनलोड करोगे इसमें क्या है जी वायरस, तो आपके कंप्यूटर में एंटर कर सकता है। और हम बात करें मेल्स वगैरह देख लो, अब कई सारे स्पैम्स आते हैं ना, तो वो जो मेल्स वगैरह जो भी होंगी वो उनके साथ जो है वो अटैच होता है वायरस। जब उस मेल को आप क्लिक करके ओपन करते हो तो ऑब्वियसली बात है वायरस आपके कंप्यूटर में जो है वो एंटर कर जाता है और आपके कंप्यूटर को जो है वो इम्पैक्ट करता है, हार्म पहुँचाता है। ओके, तो हम बोलेंगे कि इंटरनेट और मेल से कौन सी टर्म रिलेट है हमारी, वायरस। नेक्स्ट हम देख लेते हैं क्वेश्चन हमारा फिफ्टीन क्वेश्चन देखते हैं। पहला पीसी वायरस जो है वो डेवलप किया गया था कब, बताओ। इजी क्वेश्चन है, पता होगा सबको, बताओ। सही ऑप्शन है इसका 1986 में, ठीक है। तो पहला पीसी वायरस को डेवलप किया गया था 1986 में। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पहला COMPUTER VIRUS जो है वो कौन सा है, बताओ। पहला COMPUTER VIRUS था हमारा क्रीपर। बेसिकली ये बोला जाता था ये क्रीपर जो है वो एक एक्सीडेंटली जो है वो वायरस जो है वो क्रिएट हो गया था। बेसिकली ये बोला गया था कि कुछ एक्सपेरिमेंट किया जा रहा था प्रोग्राम पे और वो प्रोग्राम सही तरीके से ना बनते हुए उसमें एरर आ गया और ये एक वायरस जो है वो क्रिएट हो गया, ठीक है। एक बंदा तो उसका मुझे नाम याद नहीं आ रहा अभी रिसेंटली अभी, तो चलो कोई नहीं, जब मुझे याद आएगा मैं बता दूंगा। उस बंदे ने क्या किया था, कुछ एक्सपेरिमेंट किया था प्रोग्राम से, बट प्रोग्राम का एरर होते, फॉल्ट होते ये एक वायरस जो है वो एक डेवलप हो गया था, क्रिएट हो गया था, जिसका नाम क्या था जी, क्रीपर, ठीक है। तो हम ये बोलेंगे कि ये डेलिबरेटली वायरस को नहीं बनाया गया था, एक्सीडेंटली वायरस जो है ये बन चुका था। अब इस वायरस को ख़त्म करने के लिए एक ANTIVIRUS चाहिए था, फिर हमने क्या किया था, एक ANTIVIRUS जो है वो लाया था, ठीक है।
तो ANTIVIRUS लाया गया था और उस ANTIVIRUS का नाम क्या है ये मुझे आप कमेंट में बताओगे, ठीक है। क्रीपर तो आ गया वायरस, अब इससे फाइट करने के लिए एक ANTIVIRUS लाया गया था, वो ANTIVIRUS का क्या नाम है ये मुझे आप कमेंट में बताओगे, ठीक है। ईजी है, पता होगा सबको, तो इसी से ही मिलता जुलता नाम है उसका। तो इसका सही ऑप्शन क्या है आपका, पहला COMPUTER VIRUS जो है हमारा वो क्या था, क्रीपर। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं, 16 हो गया, 17 की हम बात करते हैं। Which virus spread in application software. तो आपके जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं यहाँ पे भी आपके वायरस होते हैं, ठीक है। तो वो कौन से, अ, वायरस है बताओ, उसका सही आंसर क्या होगा। सही ऑप्शन है इसका मैक्रो वायरस। अब आपको मैं बताऊं, जैसे मैक्रो वायरस ही होता है ना, ऐसा बोला जाता है कि मैक्रो वायरस की जो लैंग्वेज होती है वो बिल्कुल ही हम बोलेंगे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर से जो है वो मिलती जुलती होती है। तो जब ये आपके कंप्यूटर सिस्टम में एंटर कर जाता है ना, तो क्या होता है कि आपका जो ANTIVIRUS सॉफ्टवेयर आपने कंप्यूटर में अपने इंस्टॉल किया होगा, जब वो देखता है कि कोई वायरस तो नहीं आया हुआ, लेकिन ये जो मैक वायरस है, अ, सॉरी मैक्रो वायरस जो है ये क्या करता है, ये अपनी लैंग्वेज बिल्कुल इसकी इसकी तरह ही होती है, अ, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की, और ANTIVIRUS को ऐसा लगता है कि ये जो, अ, मैक्रो वायरस है ये बेसिकली किसका पार्ट है, ये बेसिकली एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का ही एक पार्ट है, ठीक है ना। तो वो क्या होता है, इसको जो है वो रिमूव नहीं कर पाता, इसको डिटेक्ट जो है वो नहीं कर पाता, और ये जो है यहाँ से जब बच जाता है इस ANTIVIRUS सॉफ्टवेयर की नज़रों से, ठीक है। तो यहाँ पे आपने क्या देखा कि ये जो हमारा वायरस है ये स्प्रेड होता है कहाँ पे, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो है यहाँ पे, ठीक है। तो सही ऑप्शन इसका क्या बन जाता है आपका, मैक्रो वायरस। नेक्स्ट हम बात करते हैं, एटीन्थ को छोड़ो, नाइनटीन्थ देखते हैं। Uh, which of the following is a type of software that has self-replicating software that cause damage to the file and system? Okay, तो आपने बताना है इसमें से कौन सा ऐसा मतलब कि टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर है जो क्या करता है, सेल्फ, सेल्फ रेप्लिकेट करता है, अपनी कॉपीज़ वगैरह जो है वो बनाना शुरू करता है और, अ, कंप्यूटर की फाइल्स को भी डैमेज करता है और साथ ही साथ कंप्यूटर सिस्टम जो है उसको भी डैमेज करता है। दोनों की बात की जा रही है, तो वो खुद दोनों को जो है वो डैमेज करता है, तो वो सेल्फ रेप्लिकेटिंग है, खुद से कॉपीज़ वगैरह जो है वो बनाना शुरू कर देता है और वो स्प्रेड होता है कंप्यूटर सिस्टम के अंदर। तो बताओ उसका सही ऑप्शन जो है वो क्या होगा, ठीक है। ट्वेंटी क्वेश्चन आपका है होमवर्क, ये मुझे आप कमेंट में बताओगे, ठीक है। थोड़ा होमवर्क भी मिलना चाहिए आपको। ये क्वेश्चन देखो, आंसर ऑप्शंस देखो, नीचे मुझे कमेंट में इसका आंसर बताओ, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अब वॉर्म, आपने बताना है वॉर्म क्या है। Basically automatically move in network can only be transfer with human intervention, worms are harmless and none of the above.
ऑप्शन ए, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं worm is a program that infect computer and spread by inserting copies of itself into the, यही बोला गया है कि वॉर्म क्या एक प्रोग्राम है जो क्या करता है आपके कंप्यूटर को इन्फेक्ट करता है। जब ये कंप्यूटर के अंदर एंटर कर जाएगा तो वो क्या करता है, अपनी खुद से ही कॉपीज़ बनाना शुरू कर देता है और वो कंप्यूटर में अच्छा खासा स्प्रेड हो जाता है। वहाँ के जो डॉक्यूमेंट्स, एग्जीक्यूटेबल कोड्स जो हम बात करें एग्जीक्यूट होता है, और उससे क्या होता है कि कंप्यूटर को अच्छा खासा हार्म पहुँचाता है, ठीक है। तो आपने ये बताना है कि वॉर्म क्या है, एक प्रोग्राम डेट इन्फेक्ट करता है कंप्यूटर को, ठीक है। वो कैसे इन्फेक्ट करता है तो आपको मैंने बता ही दिया इसका आंसर। ये बेसिकली सेल्फ रेप्लिकेटिंग होता है, अपनी खुद की कॉपीज़ वगैरह जो है बनाना शुरू करता है और कंप्यूटर में जब वो स्प्रेड हो जाता है, अच्छा खासा हार्म पहुंचाता है कंप्यूटर को। सही ऑप्शन क्या है इसका, सेल्फ रेप्लिकेटिंग, ओके। तो ये था जी आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन। तो यहाँ से हमारे जो है वो कवर होते हैं वायरस एंड ANTIVIRUS के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। आई थिंक आपको अच्छा लगा होगा सेशन। अगर अच्छा लगा तो जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन करो। Thank you, take care, bye bye.